धर्म कथाएं डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि कौन से संकेत हैं जिससे समझ आ जाए कि आप पर प्रसन्न होने वाली है धन की देवी maa laxmi. ज्योतिष शास्त्र में शकुन-अपशकुन के बारे में जानकर हम भविष्य के बारे में पता लगा सकते हैं। इसकी मदद से भविष्य में होने वाली अच्छी बुरी बातें पता चल सकती हैं। किसी व्यक्ति की धन संबंधी मनोकामनाएं हम नीचे दिए गए संकेतों के अनुसार समझ सकते हैं। जानिए लक्ष्मी की कृपा से जुड़ी दस शुभ संकेत वाली बातों को। यदि किसी व्यक्ति के सपनों में बार-बार पानी, हरियाली, लक्ष्मी जी का वाहन उल्लू दिखाई देने लगे तो उसे समझ लेना चाहिए कि कुछ समय बाद उसकी धन संबंधी परेशानियां दूर होने वाली हैं। यदि घर से निकलते ही कोई सफाई कर्मी दिखाई दे तो यह भी शुभ शकुन होता है। सुबह उठते ही शंख और मंदिर की घंटियों की आवाज यदि व्यक्ति को सुनाई देती है तो यह भी शुभ संकेत माना जाता है। किसी व्यक्ति को सुबह सुबह गन्ना दिखाई दे तो उसे धन संबंधी कार्यों में सफलता मिलती है। यदि सुबह जागते ही पहली नजर दही या फिर दूध से भरे बर्तन पर पड़ती है तो इसे भी शुभ संकेत समझा जाता है। किसी यात्रा पर जाते समय सीधे हाथ की तरफ यदि सांप, बंदर, कुत्ता या फिर कोई पक्षी दिखाई दे तो यह भी शुभ शगुन होता है। इसके साथ ही यात्रा मंगलमय होती है। नारियल, मोर, हंस, फूल, पुष्पमाला आदि पर चीजें सुबह-सुबह दिखाई दें तो इसे भी शुभ माना जाता है। यदि घर से निकलते ही गाय दिखाई दे तो ये शुभ संकेत होता है। गाय यदि सफेद रंग की हो तो इसे अत्यंत शुभ माना जाता है। यदि किसी व्यक्ति के सपनों में सफेद सांप, सोने के जैसा सुनहरा सांप दिखाई देने लगे तो यह भी मां महालक्ष्मी की कृपा का संकेत माना जाता है। यदि कहीं आते जाते रास्ते में कोई सफेद सांप दिखाई दे तो ये बेहद शुभ संकेत माना गया है। ये उपाय और टोटके बदल देंगे आपकी किस्मत और देंगे चमत्कारी फल। तुलसी के पौधे की जड़ पर गाय का कच्चा दूध चढ़ाएं। शिवलिंग में कनेर का पीला फूल चढ़ाएं। फूल में कुछ चावल भी रखें जो हल्दी से रंगे हुए हों। एक लौंग को लाल कपड़े में बांध दें। महालक्ष्मी का मन में स्मरण करके इसे तिजोरी में रखें या फिर रुपए पैसे रखने की जगह में इसे चुपचाप रख दें।
maa laxmi की कृपा आप पर बरसने लगेगी। झाड़ू का अपमान ना होने दें। झाड़ू के सम्मान से maa laxmi प्रसन्न होती हैं। घर में कचरा हटाने और सफाई रखने से भी maa laxmi प्रसन्न होती है। कोई व्यक्ति आपको पसंद नहीं है तो उसका नमक ना खाएं, किसी दूसरे व्यक्ति का नमक ना खाएं। जिसके संस्कार अच्छे हों उसी का नमक खाएं। केले के पेड़ की पूजा करें। भोजन भगवान को भोग लगाने के बाद ही करें। गुरुवार को बाल ना कटवाएं और ना ही दाढ़ी बनवाएं। धार्मिक जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद। धर्म कथाएं डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि कौन से संकेत हैं जिससे समझ आ जाए कि आप पर प्रसन्न होने वाली है धन की देवी maa laxmi. ज्योतिष शास्त्र में शकुन अपशकुन के बारे में जानकर हम भविष्य।